आपके पास xiaomi 14 या 14 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप कॉल फॉरवर्ड कैसे कर सकते हैं किसी दूसरे नंबर पे, या कॉल फॉरवर्डिंग को कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है सेटिंग पे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, या फिर सेटिंग से ना जाके आप यहाँ पे डायलर पे चले जाएंगे। डायलर पे जाने के बाद थ्री डॉट पे जाके सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे कॉलिंग अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, कॉल फॉरवर्डिंग सेटिंग। यहाँ पे अगर दो सिम है तो दोनों सिम में से किस किस सिम पे कॉल फॉरवर्ड करनी है वो सिम चूज़ कर लेंगे। इसके बाद वॉइस कॉल या फिर video call, voice call, voice call पे क्लिक कर लेंगे, वेट कर लेंगे। यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर एयरटेल का सिम है तो एयरटेल का अनरीचेबल वाले ऑप्शन पे ना आपको कंपनी का नंबर दिख जाता है, तो आप यहाँ पे अपना नंबर डाल के कोई सा भी टर्न ऑन पे क्लिक कर देंगे तो कॉल आपका फॉरवर्ड हो जाएगा उस नंबर पे। तो एक तो ये ऑप्शन होता है कि जब आपका फ़ोन, आप चाहते हैं कि नेटवर्क कवरेज क्षेत्र से बाहर ना बताए, डायरेक्ट मेरे फ़ोन पे कॉल आए, तो आप यहाँ पे अपना नंबर डाल देंगे तो ये अपडेट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल के लिए ये थोड़ा सा मैंने ऐसे फॉर एग्जांपल बता दिया आपको। एक ऑप्शन होता है कॉल ऑलवेज फॉरवर्ड, तो जब आप चाहते हैं कि हमेशा मेरी जो सारी की सारी कॉल है दूसरे नंबर पे जाए, तो आप इस वाले ऑप्शन पे जाके अपना नंबर डाल देंगे, टर्न ऑन पे क्लिक कर देंगे इस पे, तो ये ऑन हो जाएगा, मतलब सेट हो जाएगा। एक होता है when busy. When busy पे अगर आप डाल देते हैं तो आपका जब कॉल बिजी जाता है, किसी कॉल पे व्यस्त हैं, तो दोबारा से कॉल आती है तो किसी और नंबर पे जाती है वो डायरेक्ट। एक होता है when unanswered, जब आप कॉल पिकअप नहीं करते हैं, उठाते नहीं हैं, तो कॉल किसी और नंबर पे चली जाती है। और एक होता है अनरीचेबल, ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आप कहीं आउट ऑफ स्टेशन जा रहे हैं तो अपनी कॉल दूसरे नंबर पे फॉरवर्ड करके जाएं, ताकि नेटवर्क कवरेज क्षेत्र से बाहर अगर जाता भी है फ़ोन तो किसी और नंबर पे कॉल चली जाए, नेटवर्क कवरेज क्षेत्र से बाहर नहीं बताएगा सामने वाले को। नंबर डाल के टर्न ऑन पे क्लिक कर देंगे तो ये सेट हो जाएगा। कॉल हटानी है तो यहाँ पे नंबर दिखेगा, टर्न ऑफ का ऑप्शन आएगा, टर्न ऑफ पे क्लिक कर देंगे तो ऐसे कॉल हट भी जाती है फॉरवर्ड वाली, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।